हे गाइस, तो आप सबका स्वागत है एक बिल्कुल नई मूवी के साथ। तो मूवी शुरू होती है और मार्क और उसका फ्रेंड वॉल्टर मार्क के घर जाते हैं, जहां मार्क की मां तान्या ने उसके लिए सरप्राइज बर्थडे प्लान किया था। बर्थडे में तो काफ़ी सारे लोग आए थे, लेकिन मार्क की नज़र सिर्फ उसकी क्रश मेलेनी पे थी। वॉल्टर बोलता है, एक दिन तू अपनी माँ को बाहर भेज दे तो हम लोग इन्हें प्राइवेट पार्टी पे बुलाते हैं। मार्क अपनी माँ तान्या के साथ ही रहता था, इसके डैड बहुत पहले ही मर चुके थे। अब हम आगे देखते हैं कि मार्क अपनी माँ को उनके बॉयफ्रेंड के साथ डेट पे भेज देता है। फिर उसके बाद मेलनी और उसकी एक फ्रेंड आती है इनके घर, जो कि इन्होंने ही बुलाया था। कुछ देर में वॉल्टर तो मेलनी की दोस्त को किस भी करने लगता है, लेकिन मार्क तो इतना शर्मा रहा था कि वो ढंग से बात भी नहीं कर पा रहा था मेलनी से। तभी कोई आदमी इनके घर आ जाता है, जो कि शायद इसकी माँ ने ही भेजा था। वो मार्क को कुछ ज्ञान की बातें बताता है और पार्टी तो ख़राब कर ही देता है इनकी। अगली सुबह मार्क हार्डवेयर स्टोर में था, जहां वो दुगनी उम्र की एक आंटी को देखता है, जो कि काफ़ी हॉट थी वैसे तो, जिसका नाम था कैरेसा, और वो उसे ही देखते रह जाता है। वो वहाँ शावर खरीदने आई थी, जिसमें मार्क उनकी मदद करता है। जाते हुए कैरेसा मार्क को बोलती है, क्या तुम मेरे घर चल के ये शावर लगा दोगे? मैं तुम्हें इसके बदले पैसे भी दूंगी। और मार्क उसके कार में बैठ के उसके साथ चला जाता है। फिर उसके बाथरूम में शावर लगाता है। तब तक कैरेसा उसके सामने अपने पूरे कपड़े उतार देती है और बोलती है, मेरे साथ शावर टेस्ट करने चलोगे? अब ऐसे मौके को कोई कैसे हाथ से जाने दे। और ये दोनों वहीं शावर में सेक्सुअली इंटीमेट होते हैं। और अब ये लोग घर में लगभग दो से तीन बार सेक्सुअली इंटीमेट होते हैं, कभी यहाँ तो कभी वहाँ, कभी इस कोने। और मार्क ये सब करके काफ़ी खुश हो गया था और अपने घर भी वो काफ़ी खुशहाल मूड से पहुँचता है। बाद में मार्क ये सब वॉल्टर को बताता है, बट उसे इसकी बात पे विश्वास नहीं होता। अब रात को ये कैरेसा के साथ डेट पे जा रहा था। तान्या मार्क से उसकी जी एफ के बारे में पूछती है, लेकिन मार्क कुछ बताता नहीं उसे। और तान्या के बी एफ रैंडी को तान्या का मार्क को लेकर ओवर प्रोटेक्टिव होना नहीं अच्छा लगता था, मतलब वो कुछ ज़्यादा ही कर देती थी। वो चाहता था मार्क अपने हिसाब से उसकी लाइफ जिए, लेकिन तान्या उसमें इंटरफेयर करती थी। अब यहाँ डेट पे हमें पता चलता है कि कैरिसा के अमीर पति की डेथ के बाद उसकी सारी प्रॉपर्टी कैरिसा की है। मार्क कैरिसा को अपने सॉफ्टवेयर प्रोजेक्ट भी दिखाता है, तो ये बताती है कि इसके कुछ फ्रेंड्स है सॉफ्टवेयर कंपनी में, तो वो इसके लिए कुछ बात कर सकती है। अब कैरिसा वॉशरूम में जाती है तो वहाँ का एक वेटर मार्क के पास आकर उसे बोलता है, इस लड़की से दूर रहो, भाग जाओ इसके पास से। बट मार्क इसकी बात पे ध्यान नहीं देता। मार्क घर लेट आता है। तान्या को ये सब देख के इसकी फ़िक्र हो रही थी कि मार्क धीरे धीरे हाथ से निकल रहा है। मार्क कैरिसा के साथ बहुत टाइम स्पेंड करने लगा था। मार्क के मोबाइल से तान्या को कैरिसा का नाम पता चलता है। अब हम अगले सीन में देखते हैं कि कैरिसा कोई पिल्स खा रही थी और वो गुस्से में अपने सामने लगे हुए मिरर को हाथ से मारकर तोड़ देती है। आगे कैरिसा मार्क के घर पहुंच के उसे सरप्राइज दे देती है। तान्या को पता चलता है कि यही मार्क की जी एफ है। अब डिनर के टाइम पे ये दोनों का अच्छा खासा बहस हो जाता है। तान्या उसे बहुत कुछ सुना देती है। कैरिसा गुस्से में वहाँ से जा रही होती है कि मार्क उसे सॉरी वॉरी बोल के उसके कार में बैठ के उसके साथ उसके ही घर पे चले जाता है।
और ये सब तान्या को देखकर और भी बुरा लग रहा था। अब यहाँ घर पे कैरिसा और मार्क पूल में सेक्सुअली इंटीमेट होते हैं, लेकिन ये मार्क के लिए आखिरी सेक्स भी हो सकता था क्योंकि कैरिसा ने कुछ नया तरीका ट्राई किया था। वो तो अच्छे से मज़े ले रही थी, लेकिन मार्क पानी में डूबते डूबते बचा था। अब यहाँ तान्या कैरिसा के बारे में पता करती है तो उसे पता चलता है कि उसने किसी बुड्ढे से शादी की थी और एक दिन उसकी डेड बॉडी मिली घर से। वहीं से कैरिसा का एड्रेस भी मिलता है। तो तान्या अगली सुबह मार्क को लेने उसके घर ही पहुंच जाती है, बट कैरिसा इसे मार्क से मिलने नहीं दे रही थी और बहुत कुछ बोलती भी है। तो तान्या वहाँ से चल देती है। बाद में कैरिसा मार्क को बोलती है तुम मेरे साथ मेरे घर ही रह जाओ। लेकिन कुछ दिनों बाद मार्क के कॉलेज चालू होने वाले थे और वो हॉस्टल में ही रहना चाहता था और कॉलेज जाने से पहले तक वो अपनी माँ के साथ टाइम स्पेंड करना चाहता था। इस बात पे कैरिसा भड़क जाती है और इसे जाने के लिए बोल देती है। बाद में रैंडी और तान्या प्लान बनाते हैं कि कैसे वो कैरिसा को मार्क की लाइफ से दूर कर सकते हैं। ये लोग सोचते हैं अगर हम मेलनी को मार्क के पास ला देते हैं तो वो कैरिसा से दूर हो जाएगा। बाद में कैरिसा इसे वीडियो कॉल करती है, सॉरी बोलती है और फिर से घर बुलाती है, पर ये मना कर देता है क्योंकि मेलनी घर आने वाली थी। अब मेलनी आती है, ये लोग लंच करके बाहर घूमने चले जाते हैं, अच्छा सा क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं और दोनों के बीच काफ़ी अट्रैक्शन बढ़ गया था। मार्क तो उसे किस भी कर देता है, लेकिन इन खुशियों पे काली बिल्ली कैरिसा की नज़र थी। तान्या अपने प्लान को कामयाब होते देख काफ़ी खुश थी। यहाँ घर जाते हुए कैरिसा मेलनी पे अटैक कर देती है और मार्क से दूर रहने की धमकी भी देती है और तो और उसके गले पे कट भी मार देती है। अगले दिन मार्क मेलनी को वीडियो कॉल कर रहा था तो वो रिसीव नहीं करती। तान्या ये सब रैंडी को बताने जाती है। मार्क को लेकर तान्या का ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव होने की आदत रैंडी को ज़रा भी नहीं पसंद थी। वो सोचता था ये शायद बाद में मेरी लाइफ में भी इंटरफेयर करेगी ऐसे ही, तो आज ये तान्या से ब्रेकअप कर लेता है। यहाँ मार्क वॉल्टर को बताता है कि अब मैं कैरिसा को छोड़ दूंगा। अब कैरिसा रैंडी के वर्क प्लेस पे पहुंच जाती है और रैंडी के साथ ज़्यादा ही फैल रही थी। रैंडी इसके बुरे ख्यालों को भांप लेता है और इसे यहाँ से जाने के लिए बोलता है। और मार्क का फ्रेंड वॉल्टर कैरिसा के घर आके उसे बता देता है कि मार्क तुमसे ब्रेकअप करना चाहता है। जो बात सुन के ये एक चाकू अपने हाथ में निकाल लेती है। देखते हैं ये कहीं वॉल्टर को ही ना मार दे। बहुत प्रयासों के बाद मेलनी कॉल उठाती है। उसने अपना चेहरा भी थोड़ा छुपाया हुआ था। वो बोलती मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं तुम्हें बाद में कॉल करती हूँ। तभी कैरिसा का कॉल आता है। वो बोलती है सॉफ्टवेयर कंपनी का मेरा फ्रेंड तुमसे मिलना चाहता है। ये पहले मना करता है बट आने के लिए मान भी जाता है। ये तान्या से पूछ के कैरिसा के घर चला जाता है। वहाँ वो सॉफ्टवेयर कंपनी वाले बंदे को अपना काम वाम दिखाता है, बट कंपनी के पास ऐसा सॉफ्टवेयर पहले से ही था। लेकिन बंदे को मार्क का काम पसंद आता है और वो इसे एक जॉब ऑफर करके यहाँ से चले जाता है। अब मार्क पे था कि उसे कॉलेज जाना है कि या कंपनी में ज्वाइन करना है, क्योंकि उसे कॉलेज जाने से पहले ही जॉब मिल गई।
बट मार्क को कॉलेज जाना था, लेकिन कैरिसा नहीं चाहती थी कि ये मुझसे दूर हो जाए। और अब एक ख़तरनाक खेल शुरू होने वाला था। कैरिसा इस पर ही हमला कर देती है और मार्क बेहोश हो जाता है। और अब उसने मार्क को बांध के रखा हुआ था। अब आगे वो मार्क के साथ ज़बरदस्ती सेक्सुअली इंटीमेट होकर अपने आप को खुश करती है। उसके बाद ये मार्क को टॉर्चर भी करने लगती है। तब मार्क को पता चलता है कि उस वेटर ने कैरिसा से दूर रहने के लिए क्यों बोला था मुझे। कैरिसा ये पहली बार नहीं कर रही थी, वो ऐसे ही बहुत से लोगों को फंसाती थी अपना अकेलापन दूर करने के लिए, लेकिन इसका पागलपन देख के सब इसे छोड़ देते थे। बट कैरिसा मार्क को किसी भी हालत में छोड़ना नहीं चाहती थी। अब सुबह हो गई थी और मार्क का कहीं आता पता नहीं था, तो तान्या को इसकी फ़िक्र होती है और तान्या कैरिसा के घर आ जाती है। लेकिन कैरिसा गन की नोक पे इसके हाथ भी बांध देती है और बोलती है चलिए टेस्ट करते हैं आप दोनों का प्यार। तो अगर तुम चाहती हो मैं मार्क को छोड़ दूँ तो तुम्हें अपने आप को मारना होगा, और अगर नहीं चाहती तो मार्क को मार दो। ये लो बंदूक, और खेल होता है शुरू। और उसके हाथ में एक गन दे देती है। मार्क की हालत बहुत ख़राब हो चुकी थी। तान्या अपनी सभी गलतियों के लिए मार्क से सॉरी बोलती है और अपने आप को मारने ही जा रही थी कि उसे एक आइडिया सूझता है और ये नकली मरने की एक्टिंग करती है। कैरेसा जाकर ऊपर वेट कर रही थी इनमें से किसी एक के मरने का। तभी बेल बजती है और नीचे रैंडी आ गया था, क्योंकि तान्या ने यहाँ आने से पहले रैंडी को बताया था। कैरेसा डर जाती है कि ये टाइम पे कौन आ गया, और ये नीचे जाके पहले तो इन्हें देखती है, सोचती है तान्या मर गई, लेकिन अचानक से तान्या इस पर ही हमला कर देती है और इसे बेहोश कर देती है और मार्क को छुड़ाकर ये बाहर पूल तक ले जाती है। उतने में कैरेसा फिर से भाग के आती है, लेकिन रैंडी कैरेसा भी पीछे से हमला कर किसी तरीके से कैरेसा को मार देता है। वहाँ वॉल्टर को भी इसने किसी बॉक्स में बांध के रखा हुआ था, वॉल्टर को भी ये लोग वहाँ से निकालते हैं। तो इस तरीके से कैरेसा की मौत हो चुकी थी। अब अगले दिन हम देखते हैं कि तान्या और रैंडी का पैचअप हो गया था और मेलनी और मार्क भी अब साथ होकर कॉलेज जाने वाले थे। और तान्या मार्क के लिए अब ज़्यादा ओवर प्रोटेक्टिव नहीं होती और वॉल्टर को भी अब कोई जी एफ मिल गई थी जिसके साथ वो मूवी देखने जा रहा था। तो इस प्रकार होती है इस मूवी की हैप्पी एंडिंग। तो मूवी आप लोगों को पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ऐसी ही मज़ेदार मूवी आपके लिए लाते रहेंगे।